हेलो डियर फ्रेंड्स, मैं हूं Vijay Singh, VPS motivation and insurance में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज मैं आप सबको star health की arogya sanjeevani policy के बारे में बताने वाला हूं, जो कि बहुत ही अच्छा पॉलिसी है। इसके क्या-क्या फीचर हैं, क्या-क्या benefits हैं, ये सारा डिटेल मैं आपको बताने वाला हूं और ये बहुत ही बेहतरीन पॉलिसी है। फ्रेंड्स, arogya sanjeevani policy बहुत ही unique, highly beneficial and affordable health insurance है। एलिजिबिलिटी की बात करते हैं। 18 साल से लेके 65 साल तक का व्यक्ति इस पॉलिसी को ले सकता है। इंडिविजुअल ले सकता है या अपनी फैमिली के साथ में ले सकता है। और जो डिपेंडेंट है वो 3 महीने से लेके 25 साल तक का बच्चा हो, इसमें ऐड किया जा सकता है। और लाइफ लॉन्ग रिन्यूअल ऑप्शन भी है इसमें। इस पॉलिसी को लाइफ लॉन्ग रिन्यू भी किया जा सकता है। पॉलिसी टर्म की बात करेंगे तो 1 ईयर है। और पॉलिसी टाइप इंडिविजुअल, इंडिविजुअल कोई व्यक्ति इस पॉलिसी को ले सकता है। और floater में जैसे हस्बैंड वाइफ और बच्चे, तो वो भी इस पॉलिसी को ले सकते हैं। अगर मल्टीपल फैमिली यानी जैसे माँ बाप हैं, उनकी भी पॉलिसी आप इसमें इंक्लूड कर सकते हो, ले सकते हो। सास ससुर हैं तो उनकी भी पॉलिसी आप अपने साथ ले सकते हो। तो ये फीचर इस प्लान में है जि, जिससे कि इस इस पॉलिसी को यूनिक बनाता है। अब sum insured की बात करेंगे तो sum insured 1 लाख, 1.5 लाख, इसी तरह से 5 लाख तक का sum insured इस पॉलिसी में दिया जाता है। और यदि व्यक्ति कोई 50 साल से ऊपर का है तो उनके लिए एक प्री एक्सेप्टेंस स्क्रीनिंग यानी एक मेडिकल टेस्ट होता है और वो कंपनी के नॉमिनेटेड सेंटर में किया जाता है। उसके बाद अंडरराइटर डिसाइड करता है इनको पॉलिसी दिया जाए या नहीं। तो ये प्रोसीजर इसमें 50 एंड अबव वालों के लिए है। Income tax benefit, you can claim a tax benefit for the paid premium under section 80D। आप जो भी प्रीमियम भरते हैं वो टैक्स बेनिफिट के लिए क्लेम कर सकते हैं अंडर सेक्शन 80D के हिसाब से। डे केयर प्रोसीजर सारे कवर्ड हैं इसमें। benefits की बात करते हैं जैसे room rent, doctor fee and nursing charges. इसमें two percent of sum insured up to five thousand per day. यानी अगर आपका sum insured एक लाख है तो उसका टू परसेंट दो हज़ार हो गया, दो लाख है तो टू परसेंट चार हज़ार हो गया, तीन लाख है तो दो परसेंट उसका छः हज़ार हो गया। लेकिन आपको छः हज़ार नहीं मिलेगा, maximum five thousand per day के हिसाब से मिलेगा। तो ये टू परसेंट और उसका लिमिट है फाइव थाउजेंड। इसी तरह से ICU and ICCU expenses में in case of ICU ICU room rent will be five percent of sum insured up to rupees ten thousand per day. यानी पाँच परसेंट आपका sum insured, एक लाख है तो पाँच परसेंट उसका पाँच हज़ार, दो लाख है तो दस हज़ार, तीन लाख है तो पाँच परसेंट, तीन लाख का पाँच परसेंट पंद्रह हज़ार। लेकिन आपको यहाँ पे लिमिट है दस हज़ार ही मैक्सिमम मिलेगा पर डे। तो ये I C C U and I C U expense room rent का लिमिट है। Pre hospitalisation medical expenses incurred up to the thirty days prior to the date of admission. तो एडमिशन से थर्टी डेज पहले का जो भी मेडिकल एक्सपेंसेस रहेगा वो आपको मिलेगा। और पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन में medical expenses incurred up to the period of sixty days after discharge from the hospital. Discharge होने के सिक्सटी डेज तक का जो भी आपका बिल रहेगा वो रीइंबर्समेंट हो जाता है, इसमें उसका भी क्लेम मिलता है। Cataract के लिए बात करेंगे तो इसमें फोर्टी थाउजेंड का लिमिट है, twenty five percent of sum insured. Sum insured suppose मान लो आपका एक लाख है तो ट्वेंटी फाइव परसेंट यानी पच्चीस हज़ार उसको आपको मिल जाएगा एक आँख के लिए। और अगर दो लाख का sum insured तो उसका पच्चीस परसेंट कितना होता है, पचास हज़ार। तो पचास हज़ार आपको नहीं मिलेगा, चालीस हज़ार ही मिलेगा एक आँख के लिए एक पॉलिसी ईयर में। तो उसका लिमिट फोर्टी थाउजेंड cataract के लिए दिया हुआ है। मोड ऑफ पेमेंट, इस पॉलिसी में आपको आ, मोड का ऑप्शन दिया हुआ है पेमेंट का। मंथली भी आप पेमेंट कर सकते हैं, क्वार्टरली भी कर सकते हैं, हाफ ईयरली एंड ईयरली। ये सारे मोड्स इस पॉलिसी में अवेलेबल हैं। थर्टी डेज़ का ग्रेस पीरियड रहता है ईयरली के लिए, बाकी के लिए फिफ्टीन डेज़। इस ग्रेस पीरियड में क्लेम नहीं मिलेगा, लेकिन पॉलिसी आपका अगर आप प्रीमियम भर देते हैं तो पॉलिसी आपका कंटिन्यूएशन में आ जाएगा और इसका जो भी बेनिफिट रहेगा मिलेगा। बोनस की बात करते हैं, इसमें five percent of sum insured आपको हर साल आपके sum insured में ऐड होता जाएगा हर क्लेम फ्री ईयर में, और मैक्सिमम फिफ्टी परसेंट तक आपका ऐड होएगा। और अगर कोई क्लेम आता है तो इसी रेशियो से आपका ये नो क्लेम बोनस रिड्यूस भी होगा।
Ayush treatment जैसे आयुर्वेदा, होम्योपैथी, योगा, सिद्धा, यूनानी, नेचुरोपैथी, इस तरह के सिस्टम से भी जो मेडिसिनल एक्सपेंस होता है वो भी इस पॉलिसी में कवर किया हुआ है। इसका sum insured लिमिट है एक लाख से लेके पाँच लाख तक, यानी पाँच लाख से ऊपर की पॉलिसी नहीं दी जा, दी जा सकती। इसमें कोपे है फाइव परसेंट का, आपका जो भी क्लेम आएगा उसमें फाइव परसेंट तक आपको भरना रहेगा। रिन्यूअल लाइफ लॉन्ग रहेगा। एक्सक्लूजन इसमें है maternity expenses, cosmetic and plastic surgery, weight loss, treatment related to injury in participation in the adventurous sports, breach of law, change of gender treatment, ये एक्सक्लूजन है इस पॉलिसी के अंतर्गत। वेटिंग पीरियड इस पॉलिसी में है थर्टी डेज, ये सारे पॉलिसीज में रहते हैं थर्टी डेज़ का, जैसे इलनेस डिसीज़ का, एक्सीडेंटल केस छोड़ के। ट्वेंटी फोर मंथ्स का वेटिंग पीरियड है, जैसे टॉन्सिलेक्टॉमी है, cataract है, हिस्टेरेक्टॉमी और E N T disorder, hydrocele, all types of hernia, piles, fissure and fistula, इस तरह के जो ट्वेंटी इस तरह के जो डे केयर्स हैं इसमें ट्वेंटी फोर मंथ्स वेटिंग है इसके लिए। और कुछ डिसीज़ के लिए फोर्टी एट मंथ्स का वेटिंग है, जैसे age related osteoarthritis, osteoporosis, treatment for joint replacement unless arising from accident, इस तरह का फोर्टी एट मंथ्स का भी इसमें वेटिंग दिया हुआ है। स्टार एडवांटेज की बात करता हूँ। Number one, no third party administration, direct in house claim settlement. Second है faster and hassle free claim settlement. Third है cashless facility wherever possible in network hospital. So friends, ये स्टार एडवांटेज की बात की मैंने, और मुझे उम्मीद है फ्रेंड्स आप सबको ये पॉलिसी अच्छी तरह से समझ में आ गई होगी। और यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, और अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा friends. Thank you very much.
Jamendo.com.